क्या आप जानते हैं कि हिंदू धर्म में बड़े मंगल का दिन हनुमान जी की पूजा के लिए कितना महत्व पूर्ण है? जेश्ट मास में यह दिन और भी विशेश हो जाता है। आए जानते हैं इस दिन के महत्व और विशेश उपायों के बारे में जो आपकी जिन्दगी को बड़ल सकते हैं। बड़े मंगल का दिन हनुमान जी की पूजा का खास महत्व रखता है। पौरानिक मान्यताओं के अनुसार हनुमान जी भगवान श्रीराम से पहली बार जेश्ट माह के मंगलवार को ही मिले थे। इसलिए यह दिन उन्हें प्रसंद करने के लिए बेहद शुभ माना जाता है। आइए जानते हैं उज्जैन के जियोतिशा चारे रवी शुकला से इस दिन के महत्व और विशेश उपायों के बारे में। शास्त्रों के अनुसार भगवान श्रीराम और हनुमान जी की पहली मुलाकात जेश्ट माह के मंगलवार को हुई थी। इसी कारण जेश्ट माह के दौरान पढ़ने वाले सभी मंगलवार को बड़ा मंगल कहा जाता है। हर मंगलवार को हनुमान जी की पूजा की जाती है, लेकिन इस विशेश दिन की पूजा का महत्व अलग ही है। अगर आपकी कुंडली में मंगल दोश है, तो बड़ा मंगल के दिन कुछ विशेश उपाय करके इसे खत्म किया जा सकता है। आईए जानते हैं इन उपायों के बारे में। मनोरत सिद्ध करने के लिए बड़ा मंगल को बजरंग बली को सिंदूर में चमेली का तेल मिला कर चोला चड़ाएं। इससे वह प्रसंद होते हैं और रुके हुए कार्य जल्द ही संपन हो जाते हैं। बड़ा मंगल के दिन घर में सुंदरकांड का पाठ करें। इससे घर में नकारात्मक उर्जा का नाश होता है और मंगल देव की प्रसंदता प्राप्त होती है। जिन जातकों की कुंडली में मंगल ग्रिह कमजोर है उन्हें बड़ा मंगल के दिन हनुमान जी को लाल रंग का फूल अर्पित करना चाहिए और मंत्र का 108 बार जाप करना चाहिए। अगर विवाह में बादा आ रही है तो यह उपाय करने से जल्द ही विवाह के योग्य बन सकते हैं। व्यापार में लाभ पाने के दिए स्री हनुमान जी महाराज के चरणों का सिंदूर ले करके अपने व्यापार इस्थल पर रखें। और यदि आपकी कुंडली में मंगल है, मंगल दोश है तो हनुमान जी महाराज को लाल सिंदूर अर्पन करें। इससे मंगल तो उस दूर होगा व्यापार में उन्नती और परिवार में सुक्सम्रद्धी प्राप्ती के लिए गुड का दान करें जिससे की हनुमान जी महराज की विशेश कृपा आप सभी को हम सभी को प्राप्त होगी बड़ा मंगल के दिन हनुमान जी की उबासना के दोरान उन्हें बूंदी या बेसन के लड़ू भोग के रूप में अरपित करें साथ ही हनुमान चालीसा और बजरंग बाण का पाठ जरूर करें इससे जीवन में आ रहे सभी प्रकार के संकट दूर हो जाते हैं और सुक सम्रिद्धी का आशीरवाद प्राप्त होता है इतन हनुमान चालीसा का पाठ करें भगवान हनुमान जी महराज को चोला अरपन करने के पश्याद स्री हनुमान चालीसा का पाठ करें और भगवान स्री हनुवान जी की विशेश अनुकंपा यदि हम प्राप्त करना चाहते हैं तो स्री सुन्दरकांट का पाठ हम सब को करना चाहिए विशेश यह है कि बड़ा मंगलवार को हनुवान जी का पूजन करने से हनुवान जी महराज की आराधना करने से स्री हनुवान जी महाराज की सभी प्रकार की कृपा हमारे जीवन में प्राप्त होती है जै स्री राम चार जून को मंगलवार है और इसी दिन बड़ा मंगलवार इस महिने का दूसरा मंगलवार हम सब को प्राप्त हो रहा है Local 18 के लिए उज्जेन से शुभं मर्मत की रिपोर्ट